Hello friends, आज की रेसिपी हम सिर्फ दो चीज़ों से बनाएंगे और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं एक महीने के लिए। आप यदि कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो भी ले जा सकते हैं और ऐसे ही भी टी टाइम स्नैक्स है, टीवी देखते देखते आप इसे खा सकते हैं। तो फिर चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम इस रेसिपी को बेसन और सूजी से बनाएंगे। उसके लिए लेंगे एक कटोरी सूजी और एक कटोरी बेसन। सूजी लेना है बारीक वाला। यदि आपके पास बारीक वाला सूजी नहीं है तो कोई बात नहीं, इसे पीस के बारीक कर लेंगे। अब एक मिक्सी का जार लेंगे। जार में सबसे पहले सूजी को डाल देंगे और बेसन को भी। आप मेज़र किसी भी कटोरी, कप, ग्लास किसी चीज़ से भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच साइट्रिक एसिड। यदि आपके पास साइट्रिक एसिड नहीं है तो आप एक पीस नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। साइट्रिक एसिड प्रिजर्वेटिव का काम करता है, ये लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसे पीस लेना है। अब सूजी और बेसन अच्छी तरह से पिस चुका है। जैसे आप हाथ में लेंगे ना तो बेसन इतना तो चिकना नहीं रहेगा, लेकिन सूजी जो दानेदार लगता है टच करने में वो नहीं लगेगा, चिकना हो जाएगा। अब इन दोनों के मिक्सचर को एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। अब इस बेसन और सूजी को हमें पानी से घोलना है। उसके लिए एक कप पानी लेंगे। पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर बाद में डालेंगे। बस अब इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। स्टार्टिंग में यदि पूरा एक बार में पानी डाल देने से क्या होता है, इसमें लम्स पड़ जाते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे तो बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेगा। बस अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब इसी तरह से चलाते हुए दो से तीन मिनट तक मिक्स करेंगे। इसमें हमने हल्दी बिल्कुल भी नहीं डाला है, ये बेसन का कलर ही एकदम येलो है। बस अब इसी तरह से मिक्स कर लेंगे दो मिनट के लिए। अभी ये घोल थोड़ा सा पतला लग रहा है, लेकिन इसे ढक के दस मिनट के लिए छोड़ देंगे तो सूजी अच्छी तरह से फूल जाएगा और घोल गाढ़ा हो जाएगा। अब दस मिनट हो गया है, दस मिनट में ये अच्छी तरह से गाढ़ा हो गया होगा। अब आपको मैं चम्मच से उठा के दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं बैटर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब इसमें डालना है एक चौथाई चम्मच खाने का सोडा, जिसको हम लोग बोलते हैं बेकिंग सोडा। अब बेकिंग सोडा डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यदि आप बेकिंग पाउडर डालेंगे तो क्वांटिटी में थोड़ा सा ज़्यादा डालना होगा। बस अब इस तरह से फिर से दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करते करते इसका कलर देखेंगे थोड़ा सा लाइट हो जाएगा। दो से तीन मिनट हो गया। दो से तीन मिनट में ये घोल पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया और थोड़ा गाढ़ा भी हो गया। मैं चम्मच से उठा के आप दिखा रही हूँ आपको कितना स्मूथ बैटर बन के रेडी हो गया है। और आप देख सकते हैं चम्मच के पीछे किस तरह से कोट है, जैसे मैं उंगली से कर रही हूँ वैसे एक लाइन बन जा रहा है। बस इसी तरह से चाहिए।
अब इसे बनाने के लिए एक तवा लेंगे। तवा जब गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच घोल डाल के इस तरह से चम्मच को गोल घुमाएंगे। गोल घुमाएंगे तो पूरी अच्छी तरह से ये गोल हो जाएगा। अब देखिए अच्छी तरह से हमने इसमें पूरा घोल को फैला दिया है। जहाँ थोड़ा सा इस तरह से चम्मच से उठ जाएगा तो आप थोड़ा सा फील भी कर सकते हैं घोल डाल के। बस मीडियम फ्लेम में इसे सीखने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब ऊपर का लेयर हल्का सा सेट हो गया। सेट होने के बाद इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं। बस तेल डाल के इस तरह से स्पैचुला से करना है। जो ऊपर का लेयर है, लेयर को हटाना है। अब जब ऊपर से आप करेंगे ना तो ये जो गाढ़ापन दिख रहा है ना, जो एक्स्ट्रा है, उसको इस तरह से स्पैचुला से निकाल लेंगे। थोड़ा सा निकालने के बाद फिर से इसी में सेट कर देना है पूरी अच्छी तरह से। ये प्रोसेस ज़रूर से करें। ये प्रोसेस करने से आपका खाखरा एकदम चिकना बनेगा, बिल्कुल भी मतलब जो होल होल रहता है वैसा नहीं आएगा, एकदम इवन सेट हो जाएगा। बस इसी तरह से सीखने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। पूरी अच्छी तरह से सीख चुका है। सीखने के बाद ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो गया। अब इस तरह से स्पैचुला से कट कर लेना है। आप चाहें तो तवे से निकाल के भी कट कर सकते हैं। मैंने दोनों तरीके से ट्राई किया तो तवा से निकालने के बाद वो आसानी से कट गया। अब ये पूरी अच्छी तरह से कट चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब आप देख सकते हैं किस तरह से बना है, कितना चिकना बना है एकदम, और एकदम क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है। जैसे आप हाथ में लेंगे वैसे ही ये टूटना शुरू हो जाएगा, इतना ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है। बाकी का भी हम सेम प्रोसेस से इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। अब ये सारा खाखरा बन के रेडी हो गया। यदि आप मसाला खाखरा खाना पसंद करते हैं तो इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला और लाल मिर्ची पाउडर स्प्रिंकल कर लें। अब इसे हम स्टोर करके रखने वाले हैं। आप इसे एयर टाइट डब्बे में पंद्रह दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता और एकदम क्रिस्पी ही रहता है। यदि आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो ये खाखरा बना के ले जा सकते हैं। अब बस ढक्कन बंद करके इसे रख देंगे। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।